नमस्कार दोस्तों, वेल्कम टो एंबेट्रेनर, मैं हम सौरव ठाकूर, स्वागत आप सभी का हमारे आज के सेशन में, जिसे कि आप देख सकते हैं, आज का एज़ेंडा है, पर्मेडेशन कॉम्बिनेशन, उसमें भी एकदम बेसिक मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, और उसमें भी counting, जिसको हम बोलते है, filling, वो पढ़ाने जा रहा हूँ, तो आप इसे वो सारे के सारे बच्चे जिनका PNC एकदम अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बढ़िया है, यहां से पिक कीजेगा, यहां से अच्छा कर दीजेगा, धीरे धीरे धीरे, gradually but slowly वो अच्छा ज़रूर होगा, आप इस वीडियो जहां पर भी देख रहे होंगे, चाहे वो YouTube हो, Facebook, Instagram हो, आप चाहे तो हमारे YouTube चैनल, MBTransform ठागर में जा सकते हैं, और इस तरह के बहुत सारे वीडियो से benefit अवेल कर सकते हैं, ठीक है, चली, स्टार्ट करते हैं, आप देखिए, म जिनको थोड़ा सा भी fear होगा, PNC का, जिनको नहीं है, बहुत अच्छी बात है, वीडियो pause करना, कटा कट बनाते हैं, बस आखरे में answer अपना चेक करते जाना है, ठीक है, तो जिन बैचों को fear होगा, मैं उस आप से बताता हूँ, तो सबसे पहले तो, कहां पर P use होता है, क जहां पर भी या वाली feeling आए, या मतलब सर, choice, जहां पर भी आपको choice given हो, choice मतलब, आपको select करना है, 4 black markers, या फिर 5 red markers, आपको select करना है, 3 girls और 5 boys, जहां पर आपको choice given हो, हर इस जगह पे, और, और इसी को हम लोग बोलते है, plus, और अगर यही आप use कर रहे हो, मैं future में justify कर set theory में, तो इसी चीज के लिए हम लोग बोलते है, union, एक arrow बना देता है, इसी चीज को हम लोग बोलते है, union, तो यह बहुत ही अच्छा point है, set theory and probability, जहां पर आपके पास there is no choice, हिंदी में नहीं लिखता, हिंदी में और, और की मात्रह लगाँगोंगोंगोंगोंगोंगोंग कासरी confusion हो उसमें, आपको select करना 4 black marker and 5 red marker, आपको select करना 3 लड़किया and 5 लड़के, जहां पर भी and वाली चीज आए, तो वहां पर हम लोग यूज करते है, multiplication और probability and set theory इस तरह के topics में, आप यूज करोगे intersection, यहां दा clear है कि आपको, हतम बान, सर एक बार इसको फिर से बता आप इंडिया में कहीं पर भी, अगर आप मेरे साथ notes बना रहे हैं, तो मैं आपको promise करता हूँ कि आपके topic को improvement जरूर आएगा, मैं आपको इतना promise करता हूँ, सबसे पहले चीज, मैं बोला कि चाहिए ही नहीं, PNC में क्या होता है, हटा हो सब PNC, PNC, यहां पर आ जो, मैं आपको select करना है, पांच लड़किया या फिर छे लड़के, जहां पर यहां वाली चीज है, जहां पर choice given हो, और वाली feeling आए तो plus, और इसी चीज को probability and set theorem बोलते है, union, हाला कि cubes करें भी टॉपिक होता है, वहां पर भी ऐसी होता है, वो बात में बात करेंगे, where there is no choice, आपको select करना 3 black markers and 4 blue markers, आपको select करना 3 लड़के and 5 लड़िया, multiplication and decision, यहां तक है ठीक है, अब आज हो यहां पर, तो आपने देखा, question आपने पढ़ा होगा, एक classroom है, ठीक है, इस classroom में 10 लड़के, 8 लड़के, बहुत basic questions है, लेकिन इस तरह question बैंक के exam में, SSC के exam में, अगर आप FCAT के exam देने वाले, तो FCAT के exam में, आप में से वो बच्चे जो MBA के exam, फोड़े आसान exam, जैके NMAT, NMAT में और बहुत सार कणोंस होता है, MAT का exam, CMAT का exam, TISC का exam, इर्मा यह देने वाले तो उनके लिए important है, ठीक है, एक class में 10 लड़के, 8 लड़के है, class में उन टरसलेट करना है, य में इसे किसी भी एक को select कर लिया, agree कर रहे है, या फिर जहां पर और वाली चीज आए, या वाली चीज आए, प्लस, या फिर आपने select किया 8 में से एक girl को, सरी क्या बता रहे हैं, मैं समझा नहीं, ये 10 बता रहे हैं, जो 10 लड़के हमारे पास available थे, और ये 10 लड़कों में स एक girl का selection class monitor के लिए, तो 10 C1 मतलब होगे 10, ये होगे 8, 10 प्लस 8 मतलब 18, बड़ी अब basic सा question था, सहीं, आगे चले, एक question और display हो आपके लिए, इसमें आपको 3-digit number मनाना होगा, once again numbers देगा, 0 से लेके 9, पहली बात, कुछ भी नहीं बोला गया, repetition allowed, सबसे पहली बात 3-digit numbers मनाने है, मैंने अपको क्या बोला, जहां पर या वाली चीज़ आए, प्लस, जहां पर and वाली चीज़ है, multiplication, चलो, इस पर आजो, सबसे पहली बार 3-digit number, there is only one constraint, and what is that, कि इस place पर 0 नहीं आ सकता, agree करते हैं, सर क्यों, तो फिर 3-digit कैस होगा, single double digit होगा, ये बात तो है, तो one से लेके nine तक के कोई भी fill हो सकता, ये agree करते हैं, yes, सुदिये न, मैं और आप आपस में understanding रखते हैं, कहीं भी, सिर्फ two digit, three digit की बात नहीं, कैसा भी number हो, चाहे two digit हो, three digit हो, अगर हम ना, ऐसे two को circle कर देंगे, तो मैं और आप मानेंगे, कि वहां पर मैंने fix कर दिया है, अग अगर सिर्फ इस तरह से लिखा हो है two, मतलब दो तरीके हैं उसको fill करने के, तरह two ways, अगर मैंने लिखा है four, तो there are four ways को fill करने के, ये हम आपस में understanding रखेंगे हैं, ठीक है, चलो, तो उसको fill करने के कितने तरीके होगा है, nine, ये भी सही बात है, second digit, zero से लेके nine तक कुछ भी सकता है, event को occur होने का बराबर मौका दें, अगर आप इस तरह के habits inculcate करके रखेंगे, आपको probability में problem नहीं आएगे, ठीक है, तो zero से लेके nine तक के मतलब 10 digits, zero से लेके nine मतलब यहां पे भी होगा है, 10 digits, पहले बताईए, यहां रखेंगे है, चलो, माल लो, एक बच्चे को ब देखते हैं, ready, सबसे पहले आप खुद सोचो, यह लिखा, nine plus ten plus ten, ऐसे लिखा है, मैं आपको क्या बोला, जहां पे और, यह वाले चीज़ा है, और, और वाले चीज़ा है का plus, तो आप बोल रहे हो, या तो यह nine चाहिए, या फिर, और, यह ten चाहिए, या फिर, मतलब और, यह ten चीज़ा है, लेकिन three digit number में, unit's place भी चाहिए, and tens place भी चाहिए, and hundreds place भी चाहिए, and hundreds place भी चाहिए, agree करते हैं, मतलब units place भी चाहिए, and tens place, and hundreds place, and that is why, यह plus plus policies एकदम गड़बड है, यह गडबड, हमको चाहिए units place, and tens place, and hundreds place, तीनों को multiply कर दिया, हमारा answer आगया, nine hundred, agree करते जैसे यहां पर repetition allowed था, इसको बोलते है, repetition is allowed, अगर यहां पर repetition allowed था, अगर repetition not allowed बोले तो, देखें, तीसरा question आप देखें, आपके लिए display करो, एक दम basic question, तीसरे question में आपको यही बोला है, कि distant, sir, distant का मतलब, इस शब्द का मतलब यही होता है, कि repetition is not allowed, ठीक है, तो अगर आप नहीं जानते हैं, तो उसमें notes में लिखें रखेंगा, distant word का मतलब क्या होता भी, repetition not allowed, यह मतलब होता है, ठीक है, all three digits, ठीक है, repetition allowed नहीं है, तो ना रहे, चलो, fill करने के तरीके देखें, यहां पर zero नहीं आ सकता, तो filling के तरीके, filling के तरीके होगा, one से लेके nine तक के कोई भी म मौका दीजिए, वो नहीं आ सकता, जो hundreds place पे already आ चुका है, तभी तो repetition not allowed है, zero से लेके nine तक कोई भी आ सकता है, hundreds place पे जो आ वो नहीं आएगा, 10th place पे जो आ वो नहीं आएगा, agree करते हैं, zero से लेके nine तक के 10 digit होते हैं, hundreds place वाला नहीं आएगा, तो यह होगा 9, 10th place वाला नह एक लिए, units place चाहिए, and 10th place चाहिए, and hundreds place चाहिए, so nine into nine into eight is 648, आपको बिलकुल ऐसा लाएगा, सरी तो बहुत basic question है, मैं तो चाहता ही था बहुत basic question आपको देना, और आपको ताज्योब होगा जानके, आपके सामने अब जो question display हो रहा होगा, यह उतना ही basic question है, और यह question आप मेरे साम notes बना रहे हैं, जो कि बनाना भी चाहिए, तो सबसे पहले between का मतलब लिखें, when you use the word between, it means lower limit और upper limit को छोड़ के, सब मतलब, मतलब यह, यह होगा hundred, hundred से बड़ी value, माल लेते हैं एसे numbers हैं, और one thousand से छोटी value, यह आप कहना चाहरे हो, तो ऐसे कितने numbers हैंगे, जो hundred से तो बड़े हों, and one thousand से चोटे हों, यह मतलब होता है, इस word between का, clear है, अगली बार गबड़ मत कीजेगा, जो बच्छे आप में से IFT वगर के बारे में सोच रहा हो, तो IFT वगर के exam में between वगर वगर काफी बार दिया आता है, अब यहाँ पे क्या बोला गया, digits होने चाहि हाला कि नहीं पूछा गया, बट ठीक है, दूसरा वो कर देंगे की digits even होने चाहिए, यह पूछा गया था, digits कैसे होने चाहिए, even, digits, digits even होने चाहिए, number even होने चाहिए, इसका मतलब क्या होता है, एक, दो, तीन, number even कब होगा, जब unit digit even होगा, agree करते है, yes, तो अबडर agree करते है तो यहोगे 0, 2, 4, 6, 8 यह देखिए फिलिंग के तरीके इन पाँचों में से कोई भी सही है? कंडिशन को सेटिस्फाई करके सामने आज यह 1 से लेके 9 तरीके ऐसा जुरूर लिखने के आदर डालेगा तो गुड हाबिट 1 से लेके 9 तरीके कोई भी यहाँ पर फिलिंग करने के तरीके 0 से लेके 9 तरीके कोई भी मतलब 10 केस समझ मैं आगे आपको? तो यहोगे 9 इंटू 5, 45 इंटू 10 प्रिकास यूनिट स्प्लेस भी चाहिए, 10 स्प्लेस भी चाहिए अनिट स्प्लेस भी चाहिए, तो एंसर आगे साढ़े 400, लेकिन ध्यान रखीएगा इसमें यह वो कुशन का एंसल है जो नंबर सी इवन, यह नहीं पूछा गया हम से हम से पूछा गया, डिजिट्स इवन होने चाहिए तो डिजिट्स ले लेते हैं न, यहोगे 1, 2, 3, डिजिट्स इवन का मतलब है हर एक कोई इवन, यहोगे 0, 2, 4, 6, 8 यहाँ पे होगे 0, 2, 4, 6, 8 यहाँ पे 0 नहीं आ सकता and that is why 2, 4, 6, 8, आप में से वो बच्चिन का PNC बहुत अच्छा है, वो चलिए ऐसा नहीं भी लिखेंगा तो चलिए लेकिन जिनको भी लगता कि इन के तरीके होगा 4, यहाँ पे कोई भी आ सकता है इन पाँचों में से 5, इन में से भी कोई 5, अब भी हम सीखे थे units place भी चाहिए and tens place भी चाहिए and hundreds place भी चाहिए 5 into 5 25, 25 into 4 is 100 100 ऐसे numbers है जिनके हर एक digit even है और यहाँ पे 6400 ऐसे numbers है जिसमें जो की even numbers है हालकि यह नहीं पूछा किया था लेकिन फिर भी अच्छी चीज़ है से तो digits even वाले case होगा 190, बिल्कुल नहीं, 80 नहीं 60 नहीं, this is the answer clear होगे सभी को तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने 4 basic questions कर discuss किये और आपको 4 के 4 questions समझ में है, comment box में मुझे बताएगा कितनी clarity है आज का theme अगर आप देखेंगे तो यह रहा जहां पे आपको choice दी जाए जहां पे यह वाली feeling है और plus union जहां पे there is no choice जहां पे and वाली feeling है, intersection, multiplication तो यह था हमारा आज का session, समयाचों का student धर्मा का, यह रहा आपके सामने जो question display हो रहा है, तो इस question को देखिएगा pause कीजिएगा वीडियो को बनाईएगा और comment box से बनाईगा especially आप में से वो बच्चे जिनको थोड़ा सा भी दर रहोगा PNC का अभी तो शुरू ही किया है, garage वाली और वीडियो से आप और questions देखिएगे, वो ज़रूर बनाना गलत हो जाए फ़ले, comment box से मताना जिसका भी answer correct होता है, मैं usually like करता हो, thumbs up करता हूँ, fine तो मैं सौरब ठाबूर आप सभी लोगों से विदा लेता हूँ next time फिर से मिलेंगे, bye bye everybody, take care करता हो, खिर मिलेंगे, वो थाप लोते हैं दिए लोगों